अस्सलाम वालेकुम guys, my name is Mohammad Mubashir Irfan, you are watching Crypto Mobi YouTube channel. Welcome to the BTC updates. और यहाँ पे क्या हो रहा है बिटकॉइन के अंदर ऐसा कि लोग इस वक्त फोमो कर रहे हैं, ठीक है, कि क्या सिचुएशन ऐसी बन गई कि मुझे डीएम्स आ रहे थे कि सर यहाँ पे बिटकॉइन के अंदर क्या करें, वो तो पंप हो रहा है, वो तो पंप हो रहा है, इसको यहाँ पे डंप करना चाहिए था। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो इस वक्त सब लोग यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यहाँ पे मार्केट जो है वो अच्छा कर देने वाली है, क्योंकि जो हमारे पास cpi डेटा जाना है पाकिस्तान टाइम के मुताबिक साढ़े छः बजे, तो कि दो घंटे बाद आना है, ठीक है, उसको देखकर हमें किस तरीके से ट्रेड करनी है और क्या करना है, ठीक है, कितना रिस्क लेना है, कितना रिवॉर्ड लेना है, किस तरीके से हमें कहाँ पे चलना है। ओके, सो यहाँ पे क्या है, हमारे पास जो cpi जो है वो हमारे पास एक अच्छी एक्सपेक्ट की जा रही है, सेवन पॉइंट सेवन इस वक्त एक्चुअल चल रही है, ठीक है, सेवन पॉइंट सिक्स एक्सपेक्टेड है बड़े बड़े बैंक्स के जो उनकी प्रेडिक्शन, जैसे जेपी मॉर्गन बैंक है, बड़ी बड़ी बैंक्स जो है वो वहाँ पे हमारी यूएस की प्रेडिक्शन करती है, उनके हिसाब से एक मीडियन निकाला जाता है और जो एक मीडियन जो एक रेशियो निकाला जा रहा है वो है सेवन पॉइंट सिक्स, मतलब सब लोग मिलकर इस वक्त सेवन पॉइंट सिक्स एक्सपेक्ट कर रहे हैं। और जब एक अच्छी एक्सपेक्टेशंस होती हैं तो हमारे पास लोग यहाँ पे स्टॉक मार्केट्स में और अच्छी जगहों पे जैसे फॉरेक्स मार्केट, यहाँ पे लोग अच्छा हमें देखने को मिलता है, पैसा आते हुए हमें दिखता है, ठीक है, जब लोग ज़्यादातर अच्छी चीज़ एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं। तो इस वक्त सब लोग अच्छी चीज़ें ही एक्सपेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पे आ, हम लोग भी क्रिप्टो में सब लोग अच्छा ही एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि चलो अब यहाँ पे मार्केट जो फाइनली अपना एक जो बेयर रन है उसको ख़त्म करने वाली है और शायद एक बॉटम हमारे पास लग जाएगा। तो आने वाले जो मैंने कहा था ये जो दो दिन है, जैसे कल हमारे पास fomc है और आज हमारे पास cpi है, ठीक है। अगर आज cpi भी हमारे पास अच्छी आती है और कल fomc भी हमारे पास इंटरेस्ट रेट कम होते है और अब इंटरेस्ट रेट हाइक कह दिया जाती है कि अभी हमारे पास आखिरी थी, तो समझ जाना कि बस ये बिटकॉइन का एरिया जो था ये बॉटम है या शायद एक और क्रैश छोटा सा आ सकता है, क्योंकि क्या होगा चीज़ें ओवरऑल अच्छी होना स्टार्ट हो जाएंगी। लेकिन एक चीज़ आपने नज़र में रखनी है, क्या आपको याद होगा जब यहाँ पे हमारे पास एक सैम बैंकमैन फ्राइड के यहाँ पे इशूज हुए थे तो मार्केट एक हमारे पास एक डंप कर गई थी, ठीक है। इसके बाद क्या हो रहा था कि अब चीज़ें अब चीज़ें नॉर्मल हो रही हैं, सैम बैंकमैन फ्राइड भी को क्या नाम है एफटीएक्स को हमने यहाँ पे खरीद लिया, Binance ने यहाँ पे एक स्टेटमेंट दी थी, पूरा सब कुछ ठीक होने लगा था यहाँ पे, और एकदम से उन्होंने रिवर्सल लिया तो मार्केट एकदम डंप कर गई थी। मतलब लोगों के सेंटिमेंट्स को क्या किया, ऊपर की तरफ ले गए, बीएनबी की वैल्यू थ्री हंड्रेड डॉलर पे चली गई, टू ट्वेंटी डॉलर से लोग एकदम लॉन्ग करने लग गए, सबके जितने भी यहाँ पे सेंटिमेंट्स थे सबके सब ग्रीड पर हो गए। जैसे ग्रीड हुआ एक बड़ी सी विकाई और उसने सबको लिक्विडेट कर दिया और हमारे पास जो बॉटम लगा एरिया का सीधा market within three hours bitcoin बीस हजार डॉलर से पंद्रह हजार डॉलर पे आके क्रैश हुआ। और जो एक्सपर्ट्स थे जो कि दो हज़ार ग्यारह दो हज़ार बारह से मार्केट के अंदर, तो उनका कहना था कि ये सबसे ज्यादा खतरनाक मैनिपुलेशन मार्केट के अंदर हुई है। तो अभी भी सिचुएशन कुछ ऐसी है कि हमारे पास एक चीज बैकग्राउंड में चली हुई, मैं आपको बताता हूँ क्या है, ठीक है। एक तो हमारे पास ये है कि सिचुएशन अच्छी हो रही है, ठीक है, लोग अच्छी चीज एक्सपेक्ट कर रही है, अच्छी है तो लोग पंप भी हो रही है, मार्केट पंप हो रही है, लेकिन जो पीछे जो चीज चल रही है वो है Binance का फंड, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो हमारे पास बीयूएसडी जो है वो भी डीपैग हो रहा है, क्योंकि लोग तेजी से विड्रॉ करना स्टार्ट कर रहे हैं। क्योंकि देखो जब किसी एक्सचेंज के ऊपर फंड आता है ना, जैसे कुकॉइन के ऊपर फंड आया था तो लोग तेजी से विड्रॉ करने लग गए, तो उनके प्रूफ ऑफ रिजर्व में जो बिटकॉइन चार सौ बीस था वो एक सौ सत्तर रह गए थे। तो इस तरीके से वो क्या करते हैं, थोड़ी देर के लिए जो विड्रॉ होते हैं उसको होल्ड करते हैं, मतलब थोड़ी देर के लिए रोकते हैं। तो जब रोकते हैं तो फिर और पैनिक क्रिएट होता है। जैसे अभी यूएसडीसी के लोगों ने विड्रॉ जो है वो रोके हुए तो पैनिक क्रिएट हो रहा है, तो लोग यूएसडीटी निकल रहे हैं, सब सही हो रहा है। मैंने भी अभी निकाले, आ, आ, हम अभी हमने अपने प्रीमियम के अंदर कुछ यूएसडीटी लोगों को सेल किए तो वो भी सही से सेल हो गए, तो उनको भी कोई इशू नहीं आ रहा है ना मुझे कोई इशू आ रहा है। तो अभी चीज़ें जो है वो ठीक चली, सिर्फ एक फंड लाया जा रहा है। देखो मैंने कल की वीडियो में कहीं पे भी ये नहीं कहा है कि Binance सब कहीं भागने वाला है, ये जाने वाला है। मैंने आप लोगों को यही कहा कल की वीडियो में भी कि हमें अपनी सेफ्टी देखनी है, हमें एक्सचेंजेस के ऊपर ट्रस्ट नहीं करना। हम क्यों एक्सचेंजेस के ऊपर ट्रस्ट करें? एक्सचेंजेस कोई हमारे, कोई हमारा कज़न वज़न तो है नहीं ना cz Binance जो हम उसके ऊपर इतना ट्रस्ट कर सकते हैं, हमारा कोई रिश्तेदार तो है नहीं कि हम उसके ऊपर इतना ट्रस्ट करें। आप पे मैंने यही कहा था कि आप लोग डरो मत, Binance is safe exchange. मैंने ये चीज़ एक मंथ पहले भी कही थी जब एफटीएक्स का सीन हुआ था, मैंने ये चीज़ पहले भी कही थी। और ऐसी सिचुएशन तभी आती है जब मार्केट के अंदर एक बॉटम लगना होता है, ठीक है। मतलब लोगों को इतना डरा दिया जाता है, इतना डरा दिया जाता है। अभी यहाँ पे क्या हो रहा है, सबको ग्रीडी कर दिया है, क्या कहकर कि cpi डेटा अच्छा आना है वगैरह। लेकिन अब क्या हुआ, पीछे जो फंड चल रहा है उसको कवर किया जा रहा है, ठीक है। अचानक से लोग ग्रीडी हो रहे होंगे और मार्केट के अंदर एकदम डंप आ सकता है, ठीक है। आप किसी भी एक्सचेंज के ऊपर इस वक्त रिलाई नहीं कर सकते। आपने कभी जिंदगी में सोचा था कि एफटीएक्स दुनिया की सबसे सेकंड लार्जेस्ट एक्सचेंज जो कि पॉलिटिशियन को इतना फंडिंग कर रही है, क्रिकेट के उस वर्ल्ड कप में उसने सबसे ज्यादा पार्टनरशिप की है क्रिकेट के साथ, उसने सबसे बड़ी टू बिलियन डॉलर्स की तो खाली उसने का जो मंथली अगर उसकी देखे तो एक्सपेंसेस खाली एडवर्टाइजमेंट का था, इतनी बड़ी वो एक्सचेंज थी, Binance की कंपटीटर बनने वाली थी। तो वो एक आके क्या हुआ, उसको भी तबाह हो गई, खत्म हो गई, बैंकरप्ट हो गई। अब उसका नाम निशान नहीं, sbf जो था हमारे पास सैम बैंकमैन फ्राइड, वो अरेस्ट हो गया। तो आप किसी एक्सचेंज के ऊपर इतना ट्रस्ट नहीं कर सकते। लोग मुझे फटर फटर कह रहे हैं, लेकिन जो कल बात मैं कर रहा था आज वो सारे बड़े बड़े यूट्यूबर्स कर रहे हैं, आप जाके देख सकते हो उनके किस तरीके के थंबनेल। तो मैंने यही कहा है कि जिस अमाउंट से आप ट्रेडिंग कर रहे हो ना, सिर्फ वही अमाउंट एक्सचेंजेस में रखो, बाकी आप कुछ लॉन्ग टर्म के लिए होल्डिंग कर रहे हो तो उसको आप निकाल के वॉलेट्स में रह जाओ, मैं भी वॉलेट्स में लेके आऊँ, तो इस तरीके का सीन है। अब यहाँ पे आपको ट्रेडिंग किस तरीके से करनी है, देखो हमारे पास बन रहा था एक राइजिंग वेज, राइजिंग वेज जो कि हमारे पास अभी भी वैलिड है, ठीक है, और अभी हमारे पास इस एरिया की रेजिस्टेंस है, तो हम यहाँ पे कोई एंट्री अभी नहीं लेंगे क्योंकि हमें पता है कि fomc से पहले, cpi से पहले एक फोमो पंप लाया जाता है और ये बिल्कुल उसी तरीके का फोमो पंप हो सकता है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, देखो जब आप इस तरह के रिस्क होते हैं ना तो आप इस तरह के रिस्की मार्केट से दूर रहा करो। अब जैसे रिस्क था, हम लोगों ने प्रीमियम के अंदर कॉल देखी ईआरएन की, हम लोगों ने प्रॉफिट बना दिया, हमारी कॉल गेनर्स में भी आई, ठीक है। प्रीमियम हमने प्रॉफिट बना लिया, यहाँ पे हमने एमबी की कॉल दी, उसने भी अपनी ऑलमोस्ट टीपीस हिट कर दी सारी, ठीक है, हमने एंट्रीज ली। अब यहाँ पे हम कोई ट्रेडिंग नहीं कर रहे, क्यों? क्योंकि यहाँ पे मुझे पता है कि एक बहुत बड़ी मैनिपुलेशन हो सकती है। जैसे कि जब लास्ट टाइम यहाँ पे cpi डेटा आया था, मार्केट एकदम अठारह हज़ार दो सौ पे चली गई, उसी के तीन घंटे बाद मार्केट वापस से आ गई हमारे पास सोलह हज़ार तीन सौ पे। फिर एक मैनिपुलेशन पहले शॉर्टर्स को लिक्विडेट किया जिन्होंने यहाँ से किया हुआ था, ठीक है, शॉर्ट उनको लिक्विडेट किया, फिर यहाँ से जिन्होंने लॉन्ग किया था सत्रह हज़ार छह सौ के फ्लिप होने के बाद उनको भी लिक्विडेट कर दिया, फिर मार्केट वापस से कंसोलिडेट होने लग गई। तो इस तरीके का फोमो आता है, तो आपको इस चीज को समझ जाना चाहिए। तो अब आपको एंट्री किस तरीके से लेनी चाहिए, देखो अभी जो अब आप एंट्री लोगे ना उसके अंदर फिफ्टी परसेंट रिस्क है और फाइव परसेंट रिवॉर्ड है, ठीक है। तो थोड़ा सब्र करो, फाइव परसेंट रिस्क और फिफ्टी परसेंट रिवॉर्ड के साथ चलो, जल्दबाजी नहीं करो। मार्केट ट्वेंटी फोर सेवन open है, देखो ये स्टॉक मार्केट नहीं है जो आज शाम पांच बजे खुली है तो अब अगले दिन शाम को पांच बजे खुलेगी, ये क्रिप्टो मार्केट है, ट्वेंटी फोर सेवन ओपन है। ट्वेंटी फोर सेवन ओपन है, it means कि ट्वेंटी फोर सेवन अपॉर्चुनिटीज हैं, आपको हजारों तरह के कॉइन मिल जाएंगे। अब यहाँ पे मैं आपको कहता हूँ कि अभी आप एंट्री मत लो, फोमो मत करो। हमारे पास जो एरिया है सोलह हजार, सत्रह हजार, sorry, seventeen thousand seven hundred dollars, ठीक है, ये एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है।
यहाँ पे अगर आज हमारी डेली क्लोजिंग हो जाती है, ठीक है, मार्केट सेंटिमेंट्स अच्छे रहते हैं और कल fomc की मीटिंग भी हमारे पास सही रहती है, मार्केट fomc इंटरेस्ट रेट भी सही आते हैं, तो आप वेट करो कि मार्केट हमारे पास जो रेजिस्टेंस एरिया है सत्रह हज़ार छह सौ इसके अबव क्लोज दे। क्लोज देने के बाद मार्केट के अंदर वॉल्यूम हो, वॉल्यूम जब हो तब आप एक जबरदस्त किस्म की रिस्क मैनेजमेंट के साथ, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट के साथ आप सुकून की एक एंट्री लेना, फिर आप उसको ऊपर क्लोज कर सकते हो, ठीक है। वरना अगर ये एक बुल ट्रैप हुआ तो मार्केट बहुत बुरे तरीके से नीचे भी गिर सकती है। इसमें आप मार्केट का देख सकते हो, जो हम एक एक्सपेक्ट करें कि मार्केट कहाँ तक नीचे आ सकती है, वो सोलह हज़ार आठ सौ हो सकता है पहला टारगेट, और जो सेकंड टारगेट है हमारा वो हमारा सोलह हज़ार आठ सौ तक हो सकता है अगर मार्केट नीचे है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि मार्केट इस सिचुएशन में अभी नीचे आएगी इतना ज्यादा। मैनिपुलेशन होगी, विक्स लगेगी, नोक्स आएंगे, आप लोगों को बुल ट्रैप किया जाएगा। क्या पता मार्केट अच्छी चल रही है और एकदम से Binance की कोई बुरी न्यूज आ जाए कि उसने यूएसडी के विड्रॉ बंद कर दिए, पैनिक क्रिएट हो, और इसी तरीके से जो हमारे पास एक डंप आया था हमारे पास तेरह हजार तक का भी डंप आ सकता है। तो आप क्रिप्टो में वो एक्सपेक्ट करो जो कि अनएक्सपेक्टेड हो, जो कि कोई नहीं एक्सपेक्ट कर रहा हो। अभी क्या सब लोग देख रहे हैं कि cpi रिपोर्ट अच्छी आनी है, फिर आखिरी इंटरेस्ट रेट हाइक बढ़नी है, फिर मार्केट ने बुल रन आ जाना है। ऐसा नहीं सोचो आप। अभी आप क्या करो, सिंपल सा सॉल्यूशन मैं आपको बताता हूँ, अपने फंड्स को संभाल के रखो। फिफ्टी परसेंट रिस्क है, ठीक है, पचास परसेंट रिस्क है और पांच परसेंट का रिवॉर्ड है। तो अभी ऐसी मार्केट के अंदर ट्रेड करने का फायदा नहीं है, ठीक है। आप यहाँ पे क्या करो, वेट करो, वेट करो, और जब तक हमारे पास ये वाला जो एरिया नहीं है सत्रह हज़ार छह सौ वाला एरिया, सत्रह हज़ार छह सौ सात सौ वाला ये एरिया फ्लिप होना तो ये फ्लिप होगा। मैं डिस्कॉर्ड पे आपको अपडेट कर दूंगा, मैं डिस्कॉर्ड पे अपडेट जो है वो आपको करते रहता हूँ। एक और चीज़ कि यहाँ पे हमारे पास जो बिटकॉइन की डोमिनेंस है वो हमारे पास तेजी से इंक्रीज हो रही है, ठीक है। चीज़ मैंने कवर भी की, इस वजह से हमारे पास ऑल्ट में पैसा नहीं आया। जब हमारे पास चीज़ें नॉर्मल हो जाएंगी, सारी चीज़ें ठीक होती जाएंगी, तो हमारे पास ऑल्ट के अंदर पैसा आना स्टार्ट होगा, बिटकॉइन एक पॉइंट पर स्टेबल होना जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी आप क्या करो, जब एंट्री लेनी होगी मैं आपको डिस्कॉर्ड पर अपडेट करूंगा, ठीक है। यहाँ पे आपको याद होगा जब मार्केट पंप हो रही थी, मैं कोई वो नहीं कर रहा, बड़े अल्लाह ताला का लाखों एहसान है, मैंने यही कहा था कि जब तक हमारी एक क्लोजिंग इसके अबव नहीं होगी, डेली क्लोजिंग, मैं यहाँ पे कोई एंट्री नहीं ले रहा, सॉरी ये वाला एरिया, ठीक है। जब तक हमारी daily closing above this area नहीं होगी, जब एक पंप आया था फेक मार्केट यहाँ तक चली गई थी, मैं यहाँ पे कोई एंट्री नहीं ले रहा और आप लोग भी मत लेना, डेली क्लोजिंग का वेट करो। अगर वो हो जाती है हमारे पास बीस हज़ार सात सौ के अबव तो हम यहाँ पे एंट्री लेंगे। लेकिन क्या वो सिर्फ एक नूक लगा और मार्केट कितने बुरी तरीके से डंप कर गई जो आपने सोचा भी नहीं था, ठीक है। तो आपके सेंटीमेंट्स के साथ इस तरीके से खेला जाता है। अब शायद आपको अकल आ जानी चाहिए। तो यहाँ पे रिस्की एंट्रीज मत लो, मार्केट के अंदर जल्दबाजी नहीं करो, सुकून से एंट्री लो। cpi रेट आ जाए, मार्केट आपको अच्छा पॉइंट दे रही हो, अच्छा मार्केट ने इस एरिया को रिजेक्ट कर दिया, मार्केट यहाँ पे सपोर्ट बना रही है, रुक रही है, मार्केट यहाँ पे डोमिनेंस यहाँ पे स्टेबल हो रही है, वॉल्यूम आ रहा है, तो हम आपको कहेंगे कि जी भाई अब यहाँ पे आप एंट्री जो है वो ले सकते हो, क्योंकि स्टॉक मार्केट भी हमारे पास अच्छी खुली है। आप अपना स्टॉप लॉस लगा लो, यहाँ पे अपने पास आप सत्रह हज़ार दो सौ के नीचे स्टॉप लॉस लगा लो, यहाँ पे आप एंट्री लो और आपके टारगेट जो है वो अठारह हज़ार दो सौ, अठारह हज़ार चार सौ होने चाहिए, ठीक है। अगर ऐसा हो जाता है कि मार्केट ठीक है अच्छी सी क्लोज हो जाती है, इसके बाद हम डिस्कॉर्ड पे आपको अपडेट कर देंगे। अगर हम आपको अपडेट नहीं भी कर रहे तो आपको समझ जाना चाहिए कि चलो cpi डेटा आ गया, चीज़ें अब नॉर्मल है, मार्केट इसके अबव क्लोज हो। आपने बड़ी एंट्री तब तक नहीं लेनी जब तक सत्रह हज़ार सात सौ फ्लिप नहीं हो जाता। सत्रह हज़ार सात सौ is big resistance for us, ठीक है। वरना वेट करो कि मार्केट नीचे है, कौन से एरिया में, सोलह हज़ार आठ सौ और सोलह हज़ार दो सौ इस वाले एरिया के अंदर है, तब आप वहां पे देखो कि वॉल्यूम है किस सपोर्ट पे मार्केट सस्टेन कर रही है, सुकून से वहां पे एंट्री लो, ठीक है। जरूरी नहीं कि दो दिन अगर आप एंट्री नहीं लोगे तो पूरी मार्केट में एक बुल रन आ जाएगा, बिटकॉइन सीधे यहाँ से सत्तर हज़ार पर निकल जाएगा और आपकी सारी एंट्रीज मिस हो जाएंगी।
वापस से कह रहा हूँ ट्वेंटी फोर सेवन अपॉर्चुनिटी है, सुकून से आराम से तहम्मुल से एंट्री लो। हमारे प्रीमियम ज्वाइन कर सकते हो आप, अगर आपने डेली प्रॉफिट्स यहाँ पे बुक करना है। हमें पता था cpi डेटा आने इसलिए हमने सुबह ई आर एन की कॉल दी, इसकी टीपी आप देख सकते हो, पहली दो डॉलर की, दूसरी टू पॉइंट टेन की। ये गेनर्स में आए, हम लोगों ने क्विक इलेवन परसेंट प्रॉफिट जो है वो बुक, बुक किया, ठीक है। हम लोग प्रीमियम में इस तरीके से प्रॉफिट्स लोगों को बुक कराते हैं। सत्ताईस दिसंबर को हमारे प्रीमियम में बहुत बड़ा डिस्काउंट आने वाला है। अभी की जो मार्केट है ये पूरे तरीके से फंडामेंटल्स पे डिपेंड करती है, ठीक है। तो आप डिस्कॉर्ड जरूर ज्वाइन कर लो, क्योंकि हम आपको तरह तरह की अपडेट्स जो है वो फॉरन फॉरन कवर करते रहते हैं, ठीक है। जब कल Binance का फंड चला था हमने पूरे तरीके से आपको अप टू डेट रखा था, ठीक है। प्रीमियम में डिस्काउंट आने वाला है सत्ताईस दिसंबर को। अभी हमारे चार्जेस ही हैं, अगर आपने ज्वाइन करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, वहाँ पे कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा। स्कैमर से बच कर रहो, मैं आपको कभी भी खुद से पहले मैसेज नहीं करूंगा, ना रिक्वेस्ट भेजूंगा। मेरे नाम के हज़ारों फेक अकाउंट्स हैं, ना मैं कोई वेबसाइट रन करता हूँ, ठीक है, जहाँ पे आप पैसे डालोगे तो आपके डबल हो जाएंगे। हमारा प्रीमियम है, उसमें इंटरेस्टेड हो नीचे व्हाट्सएप नंबर है, उस पर कॉन्टैक्ट करो। ये फीस ज़्यादा लग रही है, सत्ताईस दिसंबर का वेट करो, हमारा आखिरी डिस्काउंट जो है वो आने वाला है। इसके बाद हम लोग फीसेस जो है चार्जेस वो इंक्रीज कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके का सीन है। सुकून से एंट्री लो, मार्केट कहीं नहीं जा रही है, पैसा आपके हाथों में, आराम से एंट्री लो। फोमो पंप्स आते रहेंगे। अगर ये पंप रियल भी है ना तो सत्रह हज़ार छह सौ को तो फ्लिप करेगा, सत्रह हज़ार छह सौ को फ्लिप करने दो, आराम से क्लोजिंग हो, वॉल्यूम आए, आप यहाँ पे एंट्री लो सुकून से, ठीक है। इस तरीके से चलो। रिस्क मैनेजमेंट, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट को लेकर चलो। आप पचास परसेंट का रिस्क और पांच परसेंट का रिवॉर्ड नहीं देखो, आप पांच परसेंट का रिस्क और पचास परसेंट का रिवॉर्ड देखो, ठीक है। इस तरीके से चलो। तो बस अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जो अपडेट्स आते रहेंगे डिस्कॉर्ड पे अपडेट करूंगा, रात को की अपडेट आएगी रात को कर दूंगा। fomc हमारे पास, संभल के रहो, अपने पोर्टफोलियो अपने स्टॉप लॉसेस को पूरे तरीके से टाइट कर लो। आखिरी नसीहत करो, स्टॉप लॉसेस आपके टाइट होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। डिस्कॉर्ड सर्वर में ज़रूर ज्वाइन कर लो, कनेक्ट रहो हमारे साथ, जो चीज़ें होती रहेंगी आपको अपडेट करते रहेंगे। मिलते, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखना। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।